वो दिसंबर का महीना था। भारत के नॉर्थ ईस्ट में घुमक्कड़ी करते हुए अब मैं आ पहुंचा था एक ऐसी दुनिया में जो सिर्फ एक ही जगह देखने को मिल सकती थी, nagaland. जब मैं nagaland पहुंचा तो वहां चल रहा था दुनिया भर के घुमक्कड़ों के बीच मशहूर एक शानदार उत्सव, hornbill festival. आज मैं आपको दिखाऊंगा इस वर्ल्ड फेमस festival के नज़ारे और उसके बाद लेकर चलूंगा एक ऐसी वैली में जहां जाकर आपको लगता है कि आप बेइंतहा खूबसूरती से भरी किसी और ही दुनिया में आ गए हों। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सफ़रनामा। मैं इस वक्त था nagaland की राजधानी कोहिमा के पास किसामा नाम के गांव में, एक हेरिटेज विलेज जहां दिसंबर के महीने में दस दिनों के लिए nagaland का पूरा इतिहास जी उठता है। यहाँ मौजूद थी nagaland की सत्रह जनजातियां, अपनी आदिवासी संस्कृति को पूरे गर्व से दुनिया भर से आए लोगों के बीच साझा करती हुई। हर जनजाति का अलग पहनावा, अलग खान पान और एकदम अलग रंग। यहाँ बने अलग अलग स्टॉल में nagaland के फेमस हैंडलूम के काम की नुमाइश हो रही थी। मैंने यहाँ nagaland का वुडवर्क भी देखा और ये थे वो अनोखे टोटम जो नागाओं के पुराने रीति रिवाजों और मान्यताओं की झलक दे रहे थे। कुछ आगे ही एक एग्जीबिशन थी जहां वर्ल्ड वॉर टू में नागाओं के कभी न भुलाए जा सकने वाले योगदान की कहानियां सुनने को मिल रही थी।
The war was the arrival of the refugees from Burma. By March nineteen forty.
नागाओं ने अगर एलाइड फोर्स में शामिल ब्रिटिश सेना की मदद नहीं की होती तो शायद आज दुनिया का इतिहास किसी और तरह से लिखा जाता। यहाँ एक बोर्ड भी लगा था जहां आप अपनी हैंडराइटिंग में nagaland के लोगों को इतने अच्छे इंतज़ाम के लिए thank you बोल सकते थे या फिर अपनी पसंद से कोई भी मैसेज लिख सकते थे।
Thank you, Meghalaya, for the graceful performance.
Kisama heritage village के मेन ग्राउंड में हो रही थी फोक डांस की प्रतियोगिताएं, लेकिन यहाँ केवल nagaland का फोक डांस ही नहीं था, बल्कि पूरे देश से आई टीम्स अपना अपना लोक नृत्य पेश कर रही थी। इस ग्राउंड में दस दिनों तक लगातार न जाने कितने तरह के कंपटीशन होते रहते हैं। कुश्ती से लेकर मिर्ची खाने तक हर तरह की प्रतियोगिताएं इस festival को और एंटरटेनिंग बना देती हैं। यह गांव nagaland के पुराने मोरुंग सिस्टम की याद दिलाता है। मोरुंग नागा ट्राइब्स में पुराने समय से चलता रहा एक तरह का गुरुकुल सिस्टम ही है। इसकी कहानियाँ बहुत इंटरेस्टिंग हैं, लेकिन वो कहानियाँ मैं आपको कभी और डिटेल में सुनाऊंगा। और हाँ, इस festival का नाम पड़ा है nagaland के फेमस hornbill पक्षी के नाम पर, जो सैडली अब लुप्त होता जा रहा है। इस पक्षी के पंख और चोंच को नागा संस्कृति में बहुत ही अहम माना जाता है। शायद इसके एक्सटिंक्शन के पीछे भी यही वजह रही है। खैर, रात को यहाँ कुछ और ही माहौल था। पूरे nagaland से आए लोगों के बीच ढेर सारा डांस और rice beer. I just loved it. आपको एक बार nagaland के इस hornbill festival में ज़रूर आना चाहिए। You can thank me later. अगले दिन घने जंगलों के बीच करीब छः किलोमीटर का ट्रैक करके मैं एक ऐसी जगह पहुंचा जहां पहुंचकर मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। कोई जगह इतनी खूबसूरत कैसे हो सकती है? dzukou valley, सी लेवल से करीब चौबीस सौ मीटर के एलिवेशन पर बनी यह वैली इंडिया की सबसे खूबसूरत पहाड़ी घाटियों में से एक है। ये देखकर you must agree with me, है ना? इस वैली में एक यूनिक फ्लावर होता है जिसे कहते हैं ज़ुको लिली। ये फूल और कहीं नहीं पाया जाता।
हाय, मैं हूँ इस वक्त nagaland की dzukou valley में और इससे खूबसूरत नज़ारा अभी तक मैंने कहीं नहीं देखा। I been to Switzerland और यूरोप के कुछ जगहों पे गया हूँ, इंडिया में उत्तराखंड की वैली ऑफ फ्लावर में भी गया हूँ, पर ये जो नज़ारा है ये और कहीं नहीं दिखाई दे सकता। uh, बहुत ही सुंदर नज़ारा हमारे चारों ओर इस वक्त है। हम hornbill festival में uh, आए थे और hornbill festival के बहुत ही शानदार सेलिब्रेशन के बाद अब हम आ, आ गए हैं किसामा से dzukou valley की तरफ। किसामा से dzukou valley के लिए आपको लगभग सात किलोमीटर गाड़ी से आना पड़ता है और उसके बाद ट्रैकिंग शुरू होती है। ट्रैकिंग लगभग चार घंटे का टाइम लेती है। हमने नाइन थर्टी में स्टार्ट किया था और अभी बज रहे हैं तीन और हम dzukou valley में एंटर कर चुके हैं। Nagaland का ये ट्रिप अभी तक बहुत ही शानदार रहा है। आ, मैं खासकर आपको hornbill festival के बारे में बता दूं कि hornbill festival साल में एक बार होता है और nagaland में के वन ऑफ the के सबसे ज़्यादा जो फेमस फेस्टिवल्स हैं उनमें से एक है। दुनिया भर से लोग यहाँ पे आते हैं। हमें फ्रांस से लोग मिले, इसराइल से लोग मिले और सुबह से शाम तक फोक डांस और सांस्कृतिक कार्यक्रम इस तरह के चलते रहते हैं और शाम होने के बाद माहौल एकदम बदल जाता है। जगह जगह पर अलग अलग ट्राइब्स के हट्स बने हुए हैं और उन हट्स में पार्टीज़ चल रही होती हैं, लोग राइस बियर पे झूम रहे होते हैं और अपने फोक इंस्ट्रूमेंट्स बजाते हैं। और मुझे सबसे ख़ास बात nagaland की ये लगी कि यहाँ के लोग इतने वेलकमिंग हैं, आपको देख के वो इतने प्यार से गले मिलते हैं कि मज़ा आ जाता है। और एक जो छवि है हम जो बना लेते हैं, जो एक तरह का र्यूमर्स के थ्रू हम जो छवि बना लेते हैं nagaland के बारे में या नॉर्थ ईस्ट की और भी जगहों के बारे में, वो छवि यहाँ आके एकदम बदल जाती है। इसलिए आपको यहाँ ज़रूर आना चाहिए, केवल नेचर से ही रूबरू होने के लिए नहीं बल्कि लोगों के सरल स्वभाव से भी आप यहाँ आके रूबरू होते हैं और जानते हैं कि दुनिया में लोग कितने एक्सेप्टिंग और वेलकमिंग हो सकते हैं। Nagaland आकर एज ए ट्रैवलर मुझे वो एक्सपीरियंस मिला जिसे मैं कह सकता हूँ लाइफ टाइम एक्सपीरियंस। मेरे अनुभवों को आप मेरे इस ट्रैवलॉग में डिटेल से पढ़ सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट की जर्नी पर बेस्ड मेरी इस बुक का नाम है दूर दुर्गम दुरुस्त। तो ये तो था मेरी nagaland की यात्रा का किस्सा।
देश दुनिया में की ऐसी ही तमाम जगहों की मेरी यात्राओं और किस्सों को जानने के लिए आप yatrakaar को SUBSCRIBE कर सकते हैं। तो see you in my next journey.